नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से top ten daily current affairs series में। जैसा कि आज 6 फरवरी है और आज भी हम रोज की तरह ही 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जिनका संबंध रोज के समसामयिक विषयों से होता है। इसके साथ ही इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको इस वीडियो से संबंधित पीडीएफ फाइल उपलब्ध हो जाएगी और इस वीडियो को अंत तक देखें, पूरा देखें, ताकि आप स्टैटिक्स जीके से संबंधित जानकारी को भी प्राप्त कर सके। इसके साथ ही जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप बढ़ सके अपने लक्ष्य की ओर, लक्ष्य के साथ। तो इसी के साथ चलते हैं कल के वीडियो के अंदर पूछे गए प्रश्न पर। तो कल के वीडियो के अंदर पूछा गया प्रश्न कुछ इस प्रकार था कि हाल ही में किसके द्वारा प्लेयर ऑफ मंथ अवार्ड की घोषणा की गई। तो ऑप्शंस थे भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, युवा और खेल मंत्रालय या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के द्वारा player of the month awards की घोषणा की गई आईसीसी के द्वारा, जो कि आईसीसी क्या है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट शासी निकाय है, जिसकी स्थापना 1909 में की गई थी। 1909 में इंपीरियल क्रिकेट सम्मेलन के नाम से इसकी स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय दुबई में है। किसका? आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। तो इसी के साथ चलते हैं आज के वीडियो के पहले प्रश्न पर। तो आज के वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में मौद्रिक नीति समिति द्वारा निर्धारित रेपो दर है तीन दशमलव पाँच प्रतिशत, चार दशमलव चार, चार दशमलव पाँच प्रतिशत, छः प्रतिशत या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। अभी हाल ही में मौद्रिक नीति समिति ने चार प्रतिशत को ही रेपो दर के रूप में बरकरार रखा है, जो कि पहले भी था चार प्रतिशत और चार प्रतिशत पर ही रखा है। तो अब केंद्रीय बैंक की हाल ही में हुई मौद्रिक नीति समीक्षा बैठक में रेपो दर में कोई बदलाव नहीं किया गया है और वर्तमान में जो ये कितने प्रतिशत है, चार प्रतिशत रेपो दर बनी हुई है। इसी प्रकार से सीमांत स्थायी सुविधा यानी कि मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट में, रेट में भी अपरिवर्तित रही है, उसमें दो दशमलव पाँच प्रतिशत ही रखी गई है। और इसके साथ साथ जो बैंक रेट है, बैंक रेट भी अपरिवर्तित रही है और इसकी दर दो दशमलव पाँच प्रतिशत पर रखी गई है। और इस प्रकार रिवर्स रेपो रेट पहले की तरह ही साढ़े तीन प्रतिशत पर तीन दशमलव पाँच प्रतिशत रखी गई है। इसके साथ ही इस समिति ने यह अनुमान लगाया है कि 2020-21 में भारत की जीडीपी दर पाँच प्रतिशत रहे, रहेगी। तो अनुमान जो अभी मौद्रिक नीति समिति का अनुमान है कि भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने वाली है 2020-21 की वित्तीय स्थिति में, वित्तीय वर्ष में, तो पाँच प्रतिशत रहने वाली है। तो इसके साथ देखा जाए तो मौद्रिक नीति क्या होती है? मौद्रिक नीति नीतियाँ जो है किसी भी देश के केंद्रीय बैंक की ज़िम्मेदारी होती है और ये इस नीतियों के माध्यम से एक देश की केंद्रीय बैंक अर्थव्यवस्था में मुद्रा के प्रवाह अर्थात तरलता को नियंत्रित करता है। यानी कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा कितना प्रवाहित होगी, यानी कि जो करेंसी है, जो रुपया है, वो आ, कितना मार्केट में जाएगी और कितना मार्केट में नहीं होना चाहिए, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन रेट को नियंत्रित किया जा सकता है। इन्फ्लेशन को आम रूप से हम महँगाई के नाम से जानते हैं। तो जो महँगाई है उसको नियंत्रित करना और कितना मार्केट में तरलता होनी चाहिए, ये मौद्रिक नीतियों के माध्यम से डिसाइड किया जाता है। और ये मौद्रिक नीति ज़िम्मेदारी होती है किसकी? केंद्रीय बैंक की। यानी कि भारत में अगर हम देखें तो भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? आरबीआई है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि मौद्रिक नीतियाँ जारी करता है। और मौद्रिक नीतियों के माध्यम से देश की, की केंद्रीय बैंक क्या करती है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा का प्रवाह या तरलता को नियंत्रित करती है। इसके साथ ही देखा जाए तो भारत में मौद्रिक नीतियाँ वर्ष में दो बार जारी की जाती हैं। कितनी बार जारी की जाती हैं? दो बार जारी की जाती है, एक अप्रैल और अक्टूबर में। लेकिन प्रत्येक दो माह के बाद इसकी समीक्षा की जाती है, इसका रिव्यू किया जाता है। हर दो महीने पर इसका रिव्यू किया जाता है। लेकिन ये जारी कब की जाती है? हर दो दो बार जारी की जाती है पूरे वर्ष में, अप्रैल और अक्टूबर माह में। और हर दो महीने पर क्या किया जाता है? इसका रिव्यू किया जाता है, समीक्षा किया जाता है। इसी प्रकार देखा जाए तो रेपो रेट क्या होता है? रेपो रेट वह ब्याज दर होता है जिस पर एक बैंक आरबीआई से कम अवधि के लिए ऋण प्राप्त करता है। तो सामान्यतः भारत में कम अवधि का ऋण जो होता है वो नब्बे दिनों के लिए माना जाता है, अधिकतम जो है नब्बे दिनों के लिए लिया जा सकता है। यानी कि जो बैंक हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, आरबीआई से जो लोन लेंगे वो अधिकतम नब्बे दिनों के लिए लेंगे। तो यह अल्प अवधि के लिए, कम अवधि के लिए जो ऋण बैंक आरबीआई से लेते हैं उस पर जो लगने वाला इंटरेस्ट रेट है, ब्याज दर है, उसे रेपो रेट कहते हैं। इसी के साथ देखा जाए तो रिवर्स रेपो रेट वह ब्याज दर होता है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों से कम अवधि के लिए ऋण प्राप्त करता है। आरबीआई उन वाणिज्यिक बैंकों से ऋण प्राप्त करता है जिनके पास सरप्लस सरप्लस अमाउंट होता है, सरप्लस इनकम होता है, तो उनसे आरबीआई रिवर्स रेपो रेट के माध्यम से बैंकों से, उन वाणिज्यिक बैंकों से क्या करता है, कम अवधि के लिए ऋण प्राप्त करता है। तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट इन दोनों को सम्मिलित रूप से आरबीआई के लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के नाम से भी जाना जाता है, एलएएफ के नाम से भी जाना जाता है। किसको किसको? रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट को। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत आ, सरकार ने किसके साथ पीएम स्वनिधि योजना के तहत समझौता किया है? तो option Zomato, Swiggy, food Panda या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा जोमेटो। तो आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने जोमेटो के साथ पीएम स्वनिधि योजना के तहत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं और पीए इस हस्ताक्षर से क्या होगा कि जो स्ट्रीट फूड वेंडर्स हैं उनको हज़ारों उपभोक्ता प्राप्त होंगे और इसके साथ ही ये देखा जाएगा कि इसमें जो व्यवसाय हैं उनको बढ़ाने में भी मौका मिलेगा। किसको? जो स्ट्रीट फूड वेंडर्स हैं उनको मौका मिलेगा अपने व्यवसाय को बढ़ाने का। इसके साथ ही देखा जाए तो इससे पहले आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने 5 अक्टूबर 2020 को स्विगी के साथ भी ये समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। तो पीएम स्वनिधि योजना क्या है कि ये पीएम स्वनिधि योजना की जो घोषणा है वो 1 जून 2020 को की गई थी और किसके द्वारा की गई थी? आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा की गई थी, इसे लॉन्च किया गया था। इस योजना के अंतर्गत सड़क विक्रेताओं यानी कि जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, सड़कों पर जो फूड्स बेच बेचते हैं, फास्ट फूड वगैरह बेचते हैं या अन्य जो चीज़ें बेचते हैं जो खाने योग्य होती हैं, उनको उनकी जो इनकम थी या उनका जो जीवन यापन का जो साधन था, आजीविका थी, वो कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण रुक गई थी, ख़त्म हो गई थी। उसको दोबारा से सुचारू रूप से चालू करने के लिए, शुरू करने के लिए पीएम स्वनिधि योजना को लॉन्च किया गया था। इस योजना के अंतर्गत दस हज़ार रुपये तक का ऋण उन लोगों को स्ट्रीट स्ट्रीट वेंडर्स को प्रदान किया जाएगा, जो कि बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट के साथ प्रदान किया जाएगा। और इसमें एक वर्ष में मासिक किस्त जो है चुकानी होगी, हर एक किस्त के अनुसार एक साल में इस दस हज़ार रुपये को चुकाना होगा। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए किस अभियान को शुरू किया है? तो ऑप्शन है हरित दिल्ली, हरित दिल्ली, स्विच दिल्ली, प्रदूषण मुक्त दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा स्विच दिल्ली। आंसर क्या होगा इसका? स्विच दिल्ली। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए एक अभियान शुरू किया है और यह अभियान का नाम है स्विच दिल्ली। इसके, इस अभियान के तहत दिल्ली में 100 स्थानों पर अभी आ, ऐसे स्थित चार्जर पॉइंट्स लगाए जाएंगे जहां से इलेक्ट्रिक वाहनों को चार्ज किया जा सकता है। तो सीएम ने, ने लोगों से शहर में प्रदूषण को कम करने के लिए इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने की अपील की है और 2030 तक दिल्ली में 25% इलेक्ट्रिक वाहन होने के लक्ष्य को भी निर्धारित किया गया है। तो इसके अलावा दिल्ली स्विच दिल्ली अभियान के माध्यम से सरकार का उद्देश्य क्या हुआ? इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग के लाभों के बारे में जागरूकता पैदा करना। इसी के साथ ही इलेक्ट्रिक वाहनों की बढ़ती मांग के कारण अभी हमने हाल ही में देखा कि लिथियम के लिए गुजरात में भारत का पहला लिथियम रिफाइनरी लिथियम प्लांट की स्थापना की गई थी। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि भारत का कौन सा पहला केंद्र शासित प्रदेश कोविड नाइनटीन से मुक्त हो गया है, मुक्त बना है? तो ऑप्शन है लक्षद्वीप, चंडीगढ़, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह या पुडुचेरी। तो इसका आंसर होगा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह कोविड नाइन्टीन मरीजों की संख्या शून्य होने के साथ ही ये देश का पहला कोरोना मुक्त केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बन गया है। तो स्वास्थ्य मंत्रालय की वेबसाइट पर बताया गया कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के अंतिम जो चार संक्रमित व्यक्तियों, व्यक्ति जो थे वो अब स्वस्थ हो चुके हैं। तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह पर किसी प्रकार का कोई अब कोरोना मरीज नहीं है। अब वहाँ पर जो कोरोना के केसेस हैं वो जीरो हो चुके हैं। तो अंडमान और निकोबार की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर है और ये बंगाल की खाड़ी में स्थित भारत का द्वीप समूह है। और इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर अभी यहाँ पे कौन है? Admiral D K Joshi lieutenant governor हैं गवर्नर हैं, यहाँ पर उप राज्यपाल हैं। तो इसके साथ चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि हाल ही में बनिहाल कांजीगुंड सुरंग खबरों में रही, यह स्थित है कहाँ? इसका आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर। तो इसका जम्मू कश्मीर में स्थित है कौन? बनिहाल कांजीगुंड सुरंग। ये अभी खबरों में रही थी कि अभी हाल ही में जल्द ही इसको शुरू किया जाएगा। इसमें होने वाला जो कार्य है वो पूरा लगभग हो चुका है और अब जल्दी ही इसका उद्घाटन भी किया जाएगा। तो जम्मू और कश्मीर को जोड़ने वाली सुरंग है ये बनिहाल कांजीगुंड सुरंग, और इस सुरंग का कार्य जल्दी ही पूरा हो जाएगा, जिसके कारण ये खबरों में बना रहा है। तो इस सुरंग से इससे बनिहाल और कांजीगुंड के बीच की जो बीच की जो दूरी है, सड़क दूरी है, वो लगभग 16 किलोमीटर कम हो जाएगी। बनिहाल जो है वो जम्मू में है और कांजीगुंड दक्षिण कश्मीर में स्थित एक स्थान है। और ये जो सुरंग है बनिहाल कांजीगुंड सुरंग, इसकी जो लंबाई है आठ दशमलव पाँच किलोमीटर की लंबाई है और ये श्रीनगर जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस पर बन रहा है। तो जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस पर बन रहा है। जम्मू और श्रीनगर को जोड़ने वाली जो नेशनल हाईवे है 44, उस पर इसे बनाया जा रहा है। ये लगभग 1790 मीटर की ऊंचाई पर है और यह केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर में अकेली चार लेन वाली दोहरी ट्यूब सुरंग है, दोहरी ट्यूब टनल है बनिहाल कांजीगुंड सुरंग, और इसका निर्माण कार्य जो है 2011 से चल रहा है। इसी प्रकार देखा गया कि अक्टूबर 2020 में दुनिया की सबसे लंबी सड़क सुरंग हिमाचल प्रदेश में अटल सुरंग का उद्घाटन किया गया। इसके साथ साथ अरुणाचल प्रदेश के नेचीपू सुरंग का भी शिलान्यास राजनाथ सिंह जी द्वारा किया गया था। अटल सुरंग का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा अटल सुरंग का उद्घाटन किया गया था। इसी के साथ चलते वीडियो के अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि असम में पहले हेलीपोर्ट का उद्घाटन कहाँ किया? गुवाहाटी, धुबरी, सदिया, माजुली। तो इसका आंसर होगा माजुली। तो अभी हाल ही में असम के पहले हेलीपोर्ट का उद्घाटन असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने माजुली ज़िले में किया है। किसमें किया है? माजुली ज़िले में किया है। हेलीपोर्ट एक ऐसे स्थल होते हैं जहाँ पर हेलीकॉप्टर्स को लैंड किया जा सकता है। तो इस हेलीपैड, हेलीपोर्ट पर तीन हेलीकॉप्टरों को एक साथ लैंडिंग की सुविधा है। और हेलीपोर्ट को बनाने का उद्देश्य क्या है कि जो माजुली आइलैंड है, माजुली ज़िला है असम का, वहाँ पर पर्यटन को बढ़ावा देना है। तो माजुली दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और ये एक ऐसा पहला द्वीप है जिसे भारत में एक ज़िला बनाया गया है। और ये किस नदी पर है? ये ब्रह्मपुत्र नदी पर है असम में। ये गुवाहाटी के पूर्व में स्थित है और यह दुनिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा आबादी आबाद वाला आइलैंड है, द्वीप है, और सबसे ज़्यादा आबादी वाला द्वीप है। तो इसी के साथ चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि भारत में बौद्धिक संपदा साक्षरता जागरूकता के लिए किस कार्यक्रम को शुरू किया गया? ऑप्शन है कॉपीराइट, कपिला, अपनी वस्तु या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा कपिला। भारत ने बौद्धिक संपदा और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की जागरूकता के लिए किस कार्यक्रम को शुरू किया है? तो इसी के साथ देखें तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने बौद्धिक संपदा साक्षरता और जागरूकता अभियान कपिला कार्यक्रम को शुरू किया है और इसका मुख्य उद्देश्य पेटेंट और आविष्कारों के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है। यानी कि जो उच्च शिक्षा में कार्यरत छात्र हैं, उनके जो आविष्कार हैं या जो शिक्षक हैं उनके जो आविष्कार हैं, उनको पेटेंट कराने के बारे में जानकारी प्रदान करना इस कार्यक्रम का उद्देश्य है। तो भारत में पेटेंट जो करवाया जाता है वो पेटेंट अधिनियम 1970 के द्वारा करवाया जाता है और इसका मुख्य उद्देश्य जो इनोवेशन है या रिसर्च है, डेवलपमेंट है, उसको प्रोत्साहित करना है बड़े पैमाने पर। और पेटेंट जो भारत में दिया जाता है वो 20 वर्षों के लिए दिया जाता है किसी भी वस्तु पर। तो इसी के साथ चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है कि दुनिया का पहला कार्बन न्यूट्रल ऑयल किस देश में प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन है वेनेजुएला, संयुक्त राज्य अमेरिका, सऊदी अरब, कुवैत। तो इसका आंसर होगा संयुक्त अरब अमीरात, सॉरी संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका इसका आंसर होगा। संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए इसका आंसर होगा। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इसका आंसर होगा कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने अभी अमेरिका, अमेरिकी तेल प्रमुख ऑक्सीडेंटल के एक division Oxy low carbon ventures से कार्बन न्यूट्रल ऑयल की दुनिया की पहली खेप को प्राप्त किया है और इसकी उपलब्धि उन 2035 तक शुद्ध शून्य कार्बन कंपनी बनाने के अपने लक्ष्य को पूरा करने में तेल का एक प्रमुख मदद करेगी। प्रमुख रूप से प्रमुख रूप से जो प्रमुख ऑक्सीडेंटल कंपनी है उसको मदद प्रदान करेगी। तो कार्बन न्यूट्रल ऑयल ऐसा तेल होता है जिसमें कार्बन की मात्रा बहुत ही कम होती है और इसके जलने से कार्बन जो है बहुत ही कम उत्सर्जित होता है, जिसके कारण ग्रीन हाउस गैस की जो एक क्षमता है या ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन जो है वो बड़े कम पैमाने पर होगा। और इसके कारण क्या होगा कि जो ग्रीन हाउस प्रभाव है, भूमंडलीय ऊष्मन है, उसको कम किया जा सकता है। तो इसी के साथ चलते हैं वीडियो के अपने अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न कहता है कि हाल ही में किसे वायुसेना मुख्यालय में महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो ऑप्शन है राहुल सचदेवा, जी एस बेदी, मोहन अग्रवाल या अनिल कुमार सिंह। तो इसका आंसर होगा जी एस बेदी। तो एयर मार्शल जी एस बेदी ने वायुसेना मुख्यालय के महानिदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है और 1 फरवरी 2021 को इनको नियुक्त किया गया था। उन्होंने भारतीय वायुसेना में विभिन्न पदों पर, महत्वपूर्ण पदों पर भी कार्य किया है। उन्होंने भारतीय उच्च आयोग लंदन में वायु सलाहकार के रूप में कार्य किया है। उन्होंने 2010 में विशिष्ट सेवा पद, उन्हें जो है 2010 में विशिष्ट सेवा पदक और 26 जनवरी 2020 को अति विशिष्ट सेवा पदक से भी सम्मानित किया जा चुका है, उन्हें प्रदान किया गया है। तो चलते वीडियो के अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है कि भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के चुनावों में निम्न में से किसे फिर से अध्यक्ष चुना गया है? तो ऑप्शन है राहुल सचदेवा, अनिल त्यागी, अजय सिंह या मोहन कुमार सिंह। तो इसका आंसर होगा अजय सिंह। अजय सिंह भारतीय मुक्केबाजी महासंघ के चुनाव में फिर अध्यक्ष चुने गए हैं और चुनाव का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के पर्यवेक्षक की मौजूदगी में गुरुग्राम में किया गया। तो भारतीय मुक्केबाजी संघ के अध्यक्ष कौन चुने गए? अजय सिंह इसके अध्यक्ष चुने गए। तो ये थे आज के हमारे 10 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न। ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। और इस वीडियो पर हमने 50 लाइक का टारगेट रखा है, हम इस टारगेट को आप लोगों के सहयोग से ज़रूर प्राप्त करेंगे। तो चलते हैं आज के वीडियो के अंत में पूछे जाने वाले प्रश्न पर। तो अंत में पूछा जाने वाले प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020 कौन जारी करता है? तो ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, इंफॉर्मेशन इंटरनेशनल या इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम पर फॉलो करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें और जुड़े लक्ष्य के साथ और बढ़े अपने लक्ष्य की ओर। धन्यवाद।